Hello friends, welcome to our YouTube channel. और आज अपने करने वाले हैं धान के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो आप लास्ट तक देखिएगा क्लास को, जिससे आपको अच्छे से कुछ नया सीखने को मिले और कुछ क्वेश्चन आपके याद हो जाए। तो चलिए अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, Aman rice also known as. Aman rice को और क्या कहते हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन है समर। ये फ्रेंड बीच में ना स्पेस नहीं है, सीधा अमन है। Okay, summer rice, kharif rice, spring rice या फिर विंटर राइस, विंटर या फिर बी एंड डी बोथ। तो इसका आंसर होगा बी एंड डी बोथ। इसको खरीफ भी बोलते हैं एंड विंटर राइस भी बोलते हैं, क्योंकि जिस फसल की अपने खरीफ सीजन में सोइंग करें तो वो क्या है कि सर्दी के टाइम में अक्टूबर नवंबर तक पकती है, तो उसको विंटर क्रॉप ही बोलते हैं। तो इसको खरीफ एंड विंटर दोनों ही बोलते हैं। राइस के बोने के तीन सीजन है, मेन थ्री सीजन है, जैसे अस, अमन एंड बोरो। ये तीनों सीजन में धान की बुआई करते हैं। तो जो फर्स्ट सीजन है अस सीजन, इसकी बुआई करते हैं मई जून के महीने में। मई इधर लिख देती हूँ फ्रेंड मैं, मई जून के महीने में, मई जून। एंड जो अमन राइस है इसकी बोइंग मैंने आपको बता दिया अभी, ये खरीफ सीजन की क्रॉप है, इस इसलिए अपने खरीफ सीजन की जितनी भी फसलें हैं उनकी जून जुलाई के अंदर ही सोइंग करते हैं, तो इसकी करते हैं जून जुलाई के अंदर। एंड थर्ड है बोरो, ये इसकी बुआई करते हैं नवंबर दिसंबर में, नवंबर दिसंबर। इसको स्प्रिंग राइस भी बोलते हैं और समर राइस भी बोलते हैं बोरो को, और अमन को बोलते हैं winter rice and kharif rice. तो फ्रेंड आपको समझ आ गया होगा कि भी धान की अपने कितने सीजन में बुआई कर सकते हैं। अगर आपको समझ आया, क्वेश्चन अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर करना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना। सेकंड क्वेश्चन है, lodging does not occur in. जो लॉजिंग क्या होती है फ्रेंड्स की फसल गिर जाती है जब तेज हवा के साथ बारिश होती है, तो उस टाइम अपनी जो फसल होती है वो आपने देखा होगा, अगर धान का खेत देखा हो तो क्या फसल क्या गिर जाती है ज़मीन के, मतलब मतलब ज़मीन पे लेट जाती है, जिसे बोलते हैं लॉजिंग। तो ये किसके अंदर नहीं होती, कौन सी ऐसी जो है स्पीसीज उसके अंदर ये नहीं होती। तो फर्स्ट है अपना जावानिका, ये सावानिका नहीं है फ्रेंड, जावानिका है। वन सेकेंड, जावानिका, बालू, जैपोनिका या फिर इंडिका। तो फ्रेंड जो अपने धान है इसकी चौबीस स्पीसीज है, चौबीस स्पीसीज है, लेकिन जो कल्टीवेटेड है वो दो ही स्पीसीज है, Oryza sativa and Oryza glaberrima. Oryza sativa and Oryza glaberrima. जो ग्लेबेरिमा स्पीसीज है ना फ्रेंड, वो क्या है, वो ओनली वेस्ट अफ्रीका के अंदर ग्रो की जाती है। और जो सटाइवा है ये अपने मतलब सभी एरिया के अंदर ग्रो की जाती है। इसके भी आगे तीन स्पीसीज है, जैसे ये जावानिका, जापानी, जावा, सॉरी, जावानिका हो गया, बालू हो गया, जापानिका हो गया। तो जो जावानिका है वो इंडोनेशिया के अंदर ग्रो की जाती है। जो बालू है, वन सेकेंड फ्रेंड, जो जावानिका है वो की जाती है इंडोनेशिया के अंदर। जो जैपोनिका है इसके अंदर जो ये लॉजिंग की समस्या ये नहीं पाई जाती, इसको कल्टीवेटेड किया जाता है जापान के अंदर। इसके अंदर लॉजिंग की समस्या क्यों नहीं पाई जाती? क्योंकि इसका जो तना होता है वो बहुत कठोर होता है, मजबूत होता है। और जो इंडिका है वो अपने इंडिया के अंदर ग्रो किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, और ये जो जावानिका है इसी का दूसरा नाम है बालू। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, हल इज कॉम्बिनेशन ऑफ, हल किसका कॉम्बिनेशन है, लेमा, पेलिया या फिर दोनों का? तो इसका आंसर होगा दोनों का ही, सी नंबर है। जो बीज होता है राइस का, तो ये बीज जैसे, तो सबसे पहले अपने जब खेत से निकालते हैं तो उस टाइम क्या होता है, ये इसके ऊपर भूरी भूरी परत होती है भूरे कलर की, इसे वो क्या होता है, लेमा एंड पेलिया से ढका रहता है बीज, तो इसे ही बोलते हैं, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन को बोलते हैं हल। तो ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है cardinal temperature of rice. Rice का जो कार्डिनल टेम्परेचर है वो कितना है? कार्डिनल जैसे, कार्डिनल जैसे खास मेन मतलब मौलिक बोल सकते हैं अपने भी, एकदम उपयुक्त जो तापमान है वो कितना है। तो फर्स्ट ऑप्शन है तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस, बीस से बाईस डिग्री सेल्सियस, पच्चीस से तीस डिग्री सेल्सियस या फिर चौंतीस से छत्तीस डिग्री सेल्सियस। तो इसका आंसर होगा फर्स्ट नंबर तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है hulling, hulling percent in rice is. तो फ्रेंड मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था अभी हल क्या होता है, इसी प्रोसेस को हलिंग कहते हैं। हल जैसे लेमा एंड पेलिया की परत होती है बीज पे, उसे हल कहते हैं। और जो हलिंग परसेंट है वो कितना होता है राइस के अंदर, तो फर्स्ट ऑप्शन है पैंतालीस परसेंट, छियासठ परसेंट या सेवेंटी या फिर एटी फाइव परसेंट। तो इसका आंसर होगा second number sixty six percent. Next question है sowing type of time of us rice. मैंने आपको जो पूरा फर्स्ट क्वेश्चन था उसमें से अच्छे से डिस्क्राइब किया था भी राइस कितने, कितने सीजन में अपने ग्रो मतलब सोइंग कर सकते हैं, कितने टाइप का होता है। तो ये अस, अमन और बोरो राइस होता है। तो इसमें पूछा है अस राइस का, इसकी सोइंग करते हैं मई जून के मंथ में, और जो जून जुलाई के टाइम में करते हैं अमन की, अमन राइस की, एंड नवंबर दिसंबर में करते हैं बोरो की। बोरो को स्प्रिंग या फिर समर सीजन भी कहते हैं, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, first dwarf variety of rice developed in the world is. जो फर्स्ट बोनी किस्में हैं धान की वो कौन सी है इसमें से? ताइवान वन, ये जो टी एन है इसका फुल नाम है ताइचुंग नेटिव। तो T N one, I R eight या फिर जया है फ्रेंड, ये साया नहीं है, जया, जया या सी ओ आर एच वन। तो इसका आंसर होगा फर्स्ट नंबर टी एन वन। ये सबसे पहले बोने किस्म है। और जो आई आर एट वेराइटी है ये first high yielding dwarf variety है, first high yielding dwarf variety world के अंदर। और जो जया है ये इंडिया की first high yielding dwarf variety है। एंड जो सी ओ आर एच वन है ये जो, ये क्या है, ये फर्स्ट हाइब्रिड वेराइटी है, फर्स्ट हाइब्रिड वेराइटी। हाइब्रिड जो राइस है वो चीन के अंदर डेवलप किया गया था फर्स्ट बार। तो आप याद रखिएगा ये चारों ही वैरायटी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, एग्जाम में पूछी जाती है भी फर्स्ट इंडियन ड्वार्फ वैरायटी कौन सी है, वर्ल्ड की जो फर्स्ट ड्वार्फ वैरायटी है वो कौन सी है, हाइब्रिड वैरायटी कौन सी है। तो आप इन वैरायटियों को भी अच्छे से याद रखिएगा, ये भी याद रखिएगा ये कौन सी फसल की है एंड इनकी जो इम्पोर्टेंस है अलग से दी होती है भी ये फर्स्ट है या सेकंड है, तो ये आप ये भी याद रखिएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Father of hybrid rice in India is. Hybrid rice पहली बार चीन द्वारा डेवलप किया गया था एंड जो फादर है हाइब्रिड राइस की वो इंडिया के अंदर कौन है? तो इसमें अपने ऑप्शन है इंगो पाट्रिकस, ई सिद्दीकी, जी एस खुश या फिर युआन लोंग पिंग। तो इसका आंसर होगा सेकंड नंबर ई सिद्दीकी। ये जी एस खुश है, इन्होंने सुपर राइस तैयार किया था, सुपर राइस। और ये युआन लोंग पिंग इन्होंने फर्स्ट हाइब्रिड राइस तैयार किया था। और जो इंडिया में हाइब्रिड राइस तैयार किया था वो क्या था, ई सिद्दीकी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है optimum stage of rice seedling for transplanting.
जो हम धान की अपनी नर्सरी लगाते हैं फिर खेत में ट्रांसफ़र करते हैं तो वो कितनी लीफ होनी चाहिए उपयुक्त मानी गई है भी इतनी लीफ हो पौधे के अंदर तब अपने ट्रांसप्लांटिंग कर सकते हैं। तो इसमें अपना फर्स्ट ऑप्शन है छः से सात लीफ, तीन से चार लीफ या फिर नौ से दस लीफ या एक से दो लीफ। तो इसका आंसर होगा सेकंड नंबर तीन से चार लीफ। जब धान जो नर्सरी है वो एक पौधे मतलब तीन से चार पत्तियां आ जाए उस टाइम उपयुक्त माना गया है कि अपने इसकी ट्रांसप्लांटिंग कर देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S R I method of rice nursery was introduced from. जो एस आर आई मेथड है नर्सरी का वो कहाँ से इंट्रोड्यूस किया गया है, कौन से देश से लाया गया है? तो ये फिलीपींस, मेडागास्कर या यूएसए, जापान। तो इसका आंसर होगा सेकंड नंबर मेडागास्कर। और जो फिलीपींस है इसके द्वारा डेपोग मेथड इंट्रोड्यूस किया गया था। डेपोग मेथड, ये डेपोग मेथड भी धान की नर्सरी का एक टाइप है भी इसके द्वारा भी अपने नर्सरी तैयार करते हैं। डेपोग मेथड से भी, एस आर आई मेथड से भी, अलग अलग मेथड है, तो आप याद रखिएगा। डेपोग मेथड फिलीपींस द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है and S R I method Madagascar द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है। तो okay friends, thank you so much. अगर आपको मेरे क्वेश्चन अच्छे लगे हैं, कुछ भी नया सीखने को मिला है, अगर आपको एक तो पर क्वेश्चन भी याद हुए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you so much.